पावर हाउस चौक अंडरब्रिज के आसपास अव्यवस्थित रूप से व्यवसाय कर रहे ठेले खोमचे वालों को bhilai निगम द्वारा सड़क के किनारे गुमटियाँ आवंटित की गई थी। आबंटियों ने अपनी गुमटियाँ तो रख ली, लेकिन व्यवसाय को अब तक शुरू नहीं किया है। इस परिसर का उपयोग अन्य कार्यों के लिए किया जा रहा है।
पावर हाउस के किनारे अंडरब्रिज के समीप ठेले खोमचे वालों द्वारा अव्यवस्थित रूप से व्यापार कर यातायात को बाधित करने के साथ ही दुर्घटनाओं को आमंत्रित किया जा रहा था। इसे देखते हुए नगर निगम प्रशासन द्वारा इन ठेले खोमचे वालों को यहां से हटाकर चौक के किनारे व्यवसाय करने के उद्देश्य से गुमटियों को रखने अनुमति प्रदान की गई थी। यहाँ गुमटियाँ तो रखी जा चुकी हैं, लेकिन इन गुमटियों में व्यापार करने दो गुमटी संचालकों के अलावा कोई भी नहीं पहुँचा है। आबंटियों ने अपनी गुमटियाँ तो यहाँ रख दी हैं, लेकिन व्यवसाय करने के इच्छुक नहीं दिख रहे हैं। इससे स्पष्ट होता है कि इन गुमटी संचालकों को गुमटियों की जरूरत ही नहीं है। इसे देखते हुए नगर निगम प्रशासन को गुमटियों को जरूरतमंद हितग्राहियों को आवंटित किए जाने की जरूरत है। वर्तमान में गुमटी परिसर का उपयोग दूसरे अन्य कार्यों के लिए भी किया जा रहा है। एक दूसरे की देखा देखी दूसरे अन्य लोग भी परिसर में काबिज हो रहे हैं। निगम ने गुमटी परिसर में टाइल्स लगाकर इसे सुंदर बनाने का प्रयास किया है, लेकिन गुमटी संचालक नगर निगम की स्वरोजगार जैसी महती योजना को पलीता लगा रहे हैं। इसे देखते हुए जरूरतमंद बेरोजगारों को रोजगार करने के उद्देश्य से इस स्थान पर जगह आवंटित किए जाने की जरूरत है। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।